Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो आज देखिए दोबारा से मैं आपके लिए socks का डिज़ाइन लेके आई हूँ। ये लेडी socks है और बहुत ही ज़्यादा इजी और बहुत ही सुंदर बनकर आती भी है और बहुत जल्दी बनकर तैयार भी हो जाती है।
ये जो ऊन है वो वर्धमान कंपनी के है और socks की वूल है, ठीक है फ्रेंड्स। और ये जो इसका नेट वेट है एक गोले का, ये वो सौ ग्राम का है। तो मैंने देखिए इसमें ग्यारह नंबर की सिलाई लगाई है और साथ में ही अपने फिफ्टी वन स्टिचेस जो है वो लगाए हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखिए मैंने ये मोती कुंडे इसमें डाले हुए हैं, तो मैंने बहुत बार आपको मोती कुंडे बताए हैं किस तरह से डालते हैं। अगर आपने मेरी वो वीडियो नहीं देखी है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दूँगी, आप वहाँ से जाकर मेरी मेरी जो है मोती कुंडों की वीडियो देख सकते हैं। तो मैंने इससे पहले भी बहुत सारे अपने ladies socks जो हैं वो बताई हुई हैं, मैं सबके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से जाकर मेरी कोई और डिज़ाइन भी देखना चाहते हैं तो वहाँ से देख सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, स्टार्टिंग में मैंने यहाँ पर फिफ्टी वन स्टिचेस लगाए हैं, ठीक है। और उसके बाद मैंने जो इसके ऊपर है वो दस सिलाइयाँ बनाई है अपनी उल्टी उल्टी करके, ठीक है। तो उसके बाद अब हमने किस तरह से ये डिज़ाइन बनाना है तो आगे शुरू करते हैं।
ये मेरी राइट साइड है और ये मेरी रॉन्ग साइड है, ठीक है फ्रेंड्स। ये देखिए, तो यहाँ पर जो टोटल स्टिचेस है मेरे 51 है, ठीक है। तो इसे शुरू करते हैं। तो ब्लैक से देखिए मैंने अपना बेस शुरू किया है। अब मैं इसके ऊपर यहाँ से स्किन कलर जो है वो शुरू करूंगी। ये देखिए, इसे थोड़ा टाइट कर लीजिए पीछे से। ये एक स्टिच हो गया। अब देखिए ध्यान से, ये जो दूसरा स्टिच है ये मुझे सीधा इस तरह से स्किप करना है, ठीक है। अगला फिर मैंने सीधा बनाना है ऐसे, फिर उससे अगला इस तरह से स्लिप किया, फिर अगला सीधा, फिर एक स्लिप किया, फिर एक सीधा बनाना है, फिर एक स्लिप करना है, फिर एक सीधा बनाना है।
तो इस तरह से मैं बनाते हुए जाऊंगी और चौबीस स्टिच, ठीक है, वो बना लूँगी।
ये देखिए ऐसे एक स्लिप किया, एक बनाया, एक स्लिप किया, एक बनाया। इसको इस तरह से स्लिप करना है हमने, एक बनाया, फिर इस तरह से, ठीक है। ये स्लिप करने से जब हम इसको उल्टी साइड से बनाएंगे तो ये हमारा बिल्कुल ठीक आएगा, ठीक है। तो हम यहाँ पर अपने स्टिच ये जो है काउंट कर लेते हैं, दो चार छः आठ दस बारह चौदह सोलह अठारह बीस,
बाईस, चौबीस और एक देखिए एक्स्ट्रा हो गया है तो इसे मैं वापस कर लेती हूँ।
ठीक है फ्रेंड्स। तो हमारे यहाँ चौबीस स्टिच है, इस साइड भी हम गिन लेते हैं, दो चार छः आठ दस बारह चौदह सोलह अठारह बीस बाईस और एक ये चौबीस।
अब देखिए मेरे दोनों साइड चौबीस चौबीस स्टिच हैं, ठीक है। बीच के जो तीन स्टिच हैं इस पे मुझे अपना डिज़ाइन डालना है, ठीक है।
अब देखिए फ्रेंड, जहाँ हमने डिज़ाइन डालना है उससे पहले हमने जो ये फंदा है ये स्किप किया है, ठीक है। आप जब भी डिज़ाइन डालें इसका ध्यान रखें कि इससे पहले जो है फंदा स्किप होना चाहिए और उसके बाद ही आपका डिज़ाइन डालेगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने अब एक फंदे के पांच फंदे बनाने हैं। देखिए ये बन गया एक इस तरह से, ये देखिए ये दो, एक ही फंदे से मैंने ये सारे निकालने हैं, तीन, चार और ये पाँच। ठीक है, तो इस तरह से देखिए इसको छोड़ दिया अब आपने और ये मेरे एक स्टिच के पांच स्टिच बन गए। ठीक है, ये मेरा जो फंदा था वो पच्चीसवां स्टिच था। अब ये छब्बीस जो मेरा स्टिच है देखिए ये इस तरह से स्किप करूँगी, दोबारा देखिए इस तरह से, ठीक है। और इसके साथ वाला जो मेरा सत्ताईसवां फंदा आएगा इसमें मैंने दोबारा से एक के पांच बनाने हैं, ठीक है। ये देखिए ये एक, दो, फिर इसी से डालिए तीन, चार,
ये पाँच। ठीक है, तो देखिए दो, दो चार और एक ये पाँच। अब आगे जिस तरह से हमने यहाँ पर ये बुना था उसी तरह से हमने आगे ये बनाना। देखिए एक स्किप किया, एक बुना, एक स्किप किया, इससे अगला सीधा, फिर स्किप किया, इससे आगे सीधा, फिर स्किप किया, एक स्किप करना है और दूसरा बुनना है। तो इस तरह मुझे ये बुनते हुए जाना है, अपने सीधा बनाना है, ठीक है।
अब देखिए ये लास्ट का लास्ट।
और अपना हाथ हमने इसमें थोड़ा ढीला रखना है, टाइट नहीं करना है। अगर आपका हाथ टाइट है तो आप इसको दस नंबर से बनाइएगा, ठीक है। अब देखिए हम इसके रॉन्ग साइड पे आए हैं, पहला इस तरह से स्किप किया।
अब आप ध्यान से देखिए जो हमने ब्लैक वाला स्टिच अपना स्किप किया था उल्टी सिलाई पे भी हमें वो स्किप करना है, ठीक है। अब ये धागा अपना उस साइड किया, ये वाला सीधा बुना और जो ब्लैक वाला है ये स्किप किया, ठीक है। धागा फिर उस साइड किया, स्किन वाला जो है वो हमने सीधा बनाना है और धागा अपनी तरफ किया और जो हमने पहले भी स्किप किया था सीधी सिलाई में भी वो उल्टी सिलाई में भी हमने स्किप करना है, ठीक है। ये देखिए इस तरह से धागा अपनी तरफ किया, ब्लैक वाला स्किप किया, धागा उस साइड किया, अगले वाला बनाया। तो इस तरह बनाते हुए मैं सेंटर तक आऊँगी।
तो देखिए मैं सेंटर पे आ गई हूँ, ये मैंने स्किप करना इसके साथ वाला, ठीक है, ये धागा उस साइड। अब हमने जो ये पाँच स्टिच जो है, ये देखिए एक के पाँच बनाए थे, इन सबको हमने सीधा बनाना है। एक, दो, तीन, चार और एक ये पाँच, ठीक है। धागा अपनी तरफ किया। अब ये है हमारे सेंटर्स का स्टिच है, इसे हमने इस तरह स्किप किया, फिर धागा उस साइड किया और ये एक, दो, तीन, चार और एक ये पाँच, ठीक है। फिर धागा अपनी तरफ किया, ये स्किप किया, धागा उस साइड किया, ये सीधा बनाया, ठीक है। तो ये हमने लूज ही बनाना है, ज़्यादा टाइट अपना हाथ नहीं करना है, नहीं तो आपका जो डिजाइन है वो टाइट आएगा, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान रखना है। तो इस तरह से बनाते हुए मैं अपने लास्ट पे, तो ये मुझे इधर से उल्टा बनाना है इस तरह से, ताकि मेरे जो कॉर्नर्स हैं, एजेस हैं, ये साफ आए।
तो देखिए अब पहुँच गई हूँ मैं लास्ट तक जाती हूँ।
अब आते हैं हम इसके नेक्स्ट रो पे। इस तरह से देखिए, ये देखिए इस तरह से बनेगा ये।
तो अब देखिए हम इसकी नेक्स्ट रो पे आते हैं, ठीक है, सीधी साइड है हमारी ये। तो यहाँ पर मैं अपना जो ऑफ वाइट धागा है वो छोड़ दूँगी और यहाँ से ब्लैक कलर का धागा वो यूज़ करूँगी, ठीक है। तो ये जो सिलाई है, ये देखिए, ये सिलाई मुझे पूरी सीधी बनाते हुए जाना है ब्लैक कलर से। इसमें मेरा कोई डिज़ाइन नहीं डलेगा, ये सिंपल मेरी सीधी सिलाई आएगी, ठीक है। देखिए इस तरह से सीधा बनाते हुए मैं जाऊँगी।
तो देखिए मैं यहाँ सेंटर पे आई हूँ, ये देखिए, तो ये भी मुझे सीधे ही बनाने हैं, ठीक है। तो मैं इसको अब सीधा सीधा जो है वो कंप्लीट कर लूँगी लास्ट तक। तो अब देखिए मैं लास्ट में पहुँच गई हूँ, लास्ट का सीधा। अब आती हूँ मैं इसकी रॉन्ग साइड पे। अब इसकी जो रॉन्ग साइड है ये भी मुझे सीधी ही बनानी है, ठीक है। ये देखिए, ये पहला फंदा ऐसे उतारा, फिर धागा उस साइड किया और इसे इस तरह से सीधे बनाते हुए जाना है। तो ये सिलाई मैं कंप्लीट कर लेती हूँ। तो देखिए इसे सीधा बनाते बनाते मैं यहाँ तक पहुँच गई हूँ। अब मैं इसकी सीधी साइड पे आई हूँ, ठीक है। अब सीधी साइड पे देखिए आपने ये जो ब्लैक वाला धागा यहीं पर छोड़ देना है। अब हमने दोबारा से अपना जो क्रीम धागा है इससे बनाना है, ठीक है। अब देखिए हमारा यहाँ पर क्रीम है, इसके ऊपर हमने क्रीम से ही बनाना है। तो पहला फंदा हमने सीधा बना दिया। अब देखिए ये ब्लैक है, ब्लैक के ऊपर हमने ब्लैक और ये इस तरह से उतार दिया, ठीक है। स्किप करना है। उसके बाद फिर हर चौथी सिलाई में मुझे ये डिजाइन अपना रिपीट करते हुए जाना है, ठीक है। ये देखिए ये नीचे व्हाइट है, इसके ऊपर नीचे ऑफ वाइट है, इसके ऊपर ऑफ वाइट, फिर दोबारा से और ये सीधा, ये देखिए, ये इस तरह से उतारा और अगला सीधा, ठीक है।
तो इसी तरह से बनाते हुए मैं सेंटर तक आऊँगी, ठीक है, जहाँ पर हम अपना डिज़ाइन डाला था। तो डिज़ाइन के ऊपर डिज़ाइन आना चाहिए और जो हमने स्किप किया उसके ऊपर स्किप करके ही आना चाहिए। अब देखिए मैं ये डिज़ाइन पे पहुँच गई हूँ, तो ब्लैक के ऊपर मेरा ब्लैक आया। अब अगला देखिए मैंने ये ऑफ वाइट किया और ये देखिए ये ब्लैक जो है वो स्किप किया। अब ये देखिए मेरे पाँच हैं, एक दो तीन चार पाँच, इस तरह से। तो मेरे जो पाँच के बीच का है, मतलब दो इधर दो उधर और ये बीच वाला, ये देखिए ये वाला, इस पे हमने अब अपने एक ही फंदे के पाँच फंदे बनाने हैं, ठीक है। ये देखिए ये एक, फिर ये दो, ये तीन, चार और ये पाँच,
ठीक है। देखिए दो दो चार और एक पाँच। अब यहाँ पर ध्यान से देखिए सेंटर में एक स्किप किया, अगला वाइट बनाया, ठीक है। अब देखिए एक स्किप किया, अगला बनाया, फिर ये स्किप किया। अब यहाँ पर देखिए दोबारा से एक दो तीन चार पाँच, ये पाँच आ गए इसके सेंटर में, दो इधर दो इधर और ये बीच का एक। तो यहाँ पर अब हमने एक के पाँच बनाने हैं। ये देखिए एक दो तीन चार और ये पाँच, ठीक है। इसको गिन लेते हैं। देखिए दो दो चार और एक ये पाँच। अब सात वाला स्किप, अगले वाला सीधा, ठीक है। एक स्किप किया, एक सीधा, एक स्किप किया और एक सीधा। और आपने डिजाइन भी देखते हुए जाना, देखिए बिल्कुल ठीक मेरा डिजाइन आ रहा है। ये देखिए यहाँ पे ऑफ वाइट के ऊपर ऑफ वाइट। अब दोबारा देखिए, तो इस तरह से ये अपनी सिलाई जो है वो मैं पूरी कंप्लीट कर लूंगी।
देखिए अब लास्ट
लास्ट में एक स्किप किया और उससे अगला सीधा, ठीक है। अब आते हैं इसकी रॉन्ग साइड पे।
अब रॉन्ग साइड पे देखिए, पहला स्टिच स्किप किया, ये उल्टा करना है हमने, और इससे जो अगला स्टिच है ये भी हमने इस तरह से स्किप किया, ठीक है, ब्लैक वाला। फिर जो हमने देखिए बुन के निकाला था सीधी साइड से वो हमने बुनना है, और जो हमने ब्लैक वाला स्किप किया था वो हमने स्किप करना है। तो इसी तरह मैं बनाते हुए जाऊंगी और मैं अपने सेंटर तक बनाते हुए आती हूँ जहाँ पर मैंने आपको डिज़ाइन बताया था।
अब देखिए मैं सेंटर पे आ गई हूँ, तो ये सारे मेरे सीधे बनेंगे।
ठीक है, अब धागा अपनी तरफ़ किया, एक स्किप किया, ये सीधा बनाया, फिर ब्लैक वाला स्किप किया, फिर सीधा बनाया, फिर ब्लैक वाला स्किप किया और धागा उधर। अब ये पाँच सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। ठीक है,
अब यहाँ से वैसे ही बनाऊँगी जैसे मैं बनाते हुए आ रही हूँ। एक स्किप करना है और एक मुझे बनाना है।
तो अब देखिए अब आ गई मैं इसकी नेक्स्ट सिलाई पे। अब ये हमने ब्लैक से बनानी है और सीधी सिलाई भी हमने सीधी ही बनानी है और जो उल्टी सिलाई है वो भी उल्टी बनानी है। ठीक है, तो ये दोनों सिलाई मैं कंप्लीट कर लेती हूँ अपनी। तो अब आई हूँ मैं इसकी सीधी साइड पे। तो देखिए पहला यहाँ हम अपने धागा चेंज करेंगे, यहाँ लगाएँगे अब ये क्रीम धागा। ठीक है, पहला बुन के फिर इसे इस तरह से, तो इस तरह से बनाते हुए मैं जाऊँगी। तो यहाँ देखिए मैं सेंटर पे आ गई हूँ। ठीक है, यहाँ इस तरह से बनाया। अब देखिए एक दो तीन चार पाँच और ये बीच का, ये ऐसे एक दो तीन चार और एक ये पाँच। ठीक है, तो देखिए दो दो चार और एक पाँच। अब इसके साथ वाला देखिए, ये ऐसे उतारा, अगला सीधा, इसे उतारा, अगला सीधा, ये स्किप किया, अगला सीधा, ये स्किप किया, अगला सीधा। ठीक है, ये स्किप किया। अब देखिए यहाँ पर बीच में एक दो तीन चार और ये पाँच। ठीक है, इसके बीच का। तो अब यहाँ पे
अब यहाँ पर हम इसी तरह रिपीट करेंगे, ठीक है, एक घर के पाँच घर बनाएँगे, ठीक है फ्रेंड्स।
तो देखिए फ्रेंड, इसी तरह से मैं इन्हें बार बार रिपीट करती रहूँगी। ठीक है, ये देखिए इस तरह से। तो हमने ये जो बीच में हमने डिजाइन डाला है, ये डालना है हमने आठ बार, आठ बार रिपीट करना। देखिए जैसे एक दो तीन, तीन बार ये हो गया। तो मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह से मैंने बनाया है। ये देखिए, ठीक है, तो ये एक दो तीन चार पाँच छः सात और एक आठ, तो आठ बार मुझे इस तरह से ये जो डिजाइन है अपना रिपीट करते हुए आना है। ये देखिए, तो इसे बना लेते हैं।
तो देखिए
इस डिजाइन को मैंने आठ बार रिपीट कर लिया है। ठीक है, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात और एक ये आठ। ठीक है, तो मैं तो इसको पाँच और छः नंबर के लिए बना रही हूँ। अगर आप इसको उससे बड़ा बनाना चाहते हैं तो आप एक डिज़ाइन ये और डाल दीजिए। ठीक है, इसको नौ बार जो है डिज़ाइन को रिपीट कर लीजिए, थोड़ा बढ़ जाएगा और सात नंबर के लिए भी ये आ जाएगा। ठीक है, छः और सात वाले भी इसको पहन सकते हैं।
तो देखिए आठवीं बार मैंने अपना डिज़ाइन ये पूरा रिपीट किया है, ठीक है। डिज़ाइन के ऊपर जो हम दो सिलाइयाँ सीधी सीधी निकालते हैं वो भी मैंने इसके ऊपर निकाली है।
अब मेरे जो टोटल है यहाँ पर 115 स्टिच रहे हैं। ठीक है, तो अब देखिए मैं यहाँ पर एक बार तो मैं इसको बना चुकी हूँ, ये देखिए एक सीधी डाली है मैंने, उसके बाद फिर उधर से आई फिर सीधी डाली है, तो इसके ऊपर मैं एक सीधी और उसके बाद फिर उल्टी सिलाई भी सीधी वो एक और बनाऊंगी, ठीक है। तो ये मेरी चार सिलाइयाँ जो है वो सीधी सीधी हो जाएगी। तो अब ध्यान से देखिए, ये देखिए यहाँ हमारा ये डिज़ाइन पूरा हुआ था, ठीक है। इसके ऊपर मैंने चार सिलाइयाँ जो है ये सीधी सीधी बनाई है, ये देखिए एक दो और पीछे से भी दो सिलाइयाँ आएगी, तो ये चार सिलाइयाँ हमारी यहाँ पर बन जाएगी, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ से मेरे ये 115 घर हैं, एक सौ, मेरे ये 115 स्टिचेस हैं, तो मुझे ये आधे आधे करने हैं, ठीक है। तो ये हमारे बनते हैं 57 और 57, सत्तावन और सत्तावन हमारे बनते हैं 114, ठीक है। तो इस देखिए मैं यहाँ से इसमें सत्तावन घर अपने, तो देखिए ये यहाँ तक मेरे ये जो है 57 स्टिचेस हो गए हैं, ठीक है। अब इसका जो सेंटर का घर है, ये देखिए सेंटर का जो हमारा स्टिच है ये वाला, ये वाला, इसको भी हम इसके साथ बना लेंगे तो हमारे ये 58 हो जाएंगे, ठीक है। अट्ठावन घर हमारे यहाँ हो जाएंगे, हमारे 58 स्टिचेस हो गए। अब यहाँ से मुझे इसमें अंगूठा निकालना है और दूसरी साइड को पंजा निकालना है, तो अब हम यहीं से वापस हो जाएंगे, ठीक है। हमने इस साइड नहीं बनाना है, अब हमने ये इस साइड बनाना है।
अब देखिए पहला फंदा हमने उल्टा निकाला, धागा उस साइड किया और यहाँ से मुझे सीधा बनाते हुए ये सिलाई जो है अपनी पूरी करनी है, तो मैं ये सीधा ही बनाऊंगी, ठीक है।
तो ये देखिए मैंने अपनी उल्टी साइड जो है वो कंप्लीट कर ली है। अब ये धागा इस साइड किया और ये लास्ट का स्टिच हमने यहाँ उल्टा बनाना है, ठीक है, ताकि हमारा यहाँ से एजेस अच्छी तरह से आ जाए। अब देखिए आप ये एक दो और तीन, ये हमारी छह सिलाइयाँ हो गई हैं।
तो अब देखिए मेरी ये सीधी साइड से सात सिलाइयाँ सीधी साइड से है और सात ही सिलाइयाँ जो है वो उल्टी साइड से है, तो टोटल जो है ये मेरी चौदह सिलाइयाँ हैं, ठीक है। तो अब देखिए दूसरे में मैंने अभी ये छः सिलाइयाँ बुनी हैं, एक, एक, दो और ये तीन, तीन सीधी है मेरी, तीन उल्टी है, ठीक है। तो आगे मैं इसे बनाती हूँ।
तो अब देखिए यहाँ पर ये देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है। तो ये मेरी चौदह लाइनें कंप्लीट हो गई है, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक। अब जब मैंने यहाँ पर देखिए अपने फिफ्टीन रो जो मैं ये यहाँ बनाते हुए आई हूँ, इसको मैं यहाँ पर ये देखिए, अब देखिए फ्रेंड यहाँ ध्यान से देखिएगा, ये दो स्टिच उठाए इस तरह से और ये दो का एक, एक दो, ये वापस लिया, तीन और ये चार, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर मुझे ये चार जो अपने स्टिचेस हैं, फंदे हैं, ये इस तरह से बंद कर लेने हैं और उसके बाद ये धागा आगे किया और ये सिलाई जो है वो सीधी सीधी कंप्लीट कर लेनी है। तो अब देखिए मैं यहाँ से दोबारा इस बनाते हुए जाऊंगी और अपनी आठ सिलाइयाँ वो कंप्लीट करूंगी, ठीक है। इसके ऊपर मुझे आठ सिलाइयाँ और बनानी है।
तो अब देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस और ये ग्यारह, ठीक है? ग्यारह सिलाइयाँ जो है मेरी इस साइड से आई हैं और ग्यारह ही सिलाइयाँ मेरे उस साइड से आई हैं तो हमारी होगी ये कि बाईस रो मेरी कंप्लीट हो गई है। अब बाईस रो मेरी यहाँ पर कंप्लीट हो गई है तो उसके बाद मैंने यहाँ पर ये ट्वेंटी थ्री मतलब तेईस रो, तेईसवीं सिलाई जो है मैंने यहाँ पर दोबारा बनाई है, ठीक है? बाईस कंप्लीट करने के बाद तेईसवीं सिलाई मैंने दोबारा बनाई है यहाँ तक। तो मेरी यहाँ से लेकर यहाँ तक ये ट्वेंटी थ्री रो है, ठीक है? तेईस सिलाइयाँ मैंने यहाँ तक कंप्लीट की हैं। अब आती हूँ मैं इसको अगली सिलाई पे। तो देखिए यहाँ पे, तो देखिए फ्रेंड यहाँ पर मैं अपने सात स्टिच है वो पहले बंद करूंगी, ठीक है? तो ये देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और एक ये सात, ठीक है? इसको हमने वापस लेना है और इसको हमने लूज बंद करना है, टाइट नहीं यहाँ से हमें करना है, ठीक है? तो अब देखिए यहाँ पर या तो आप इन सारे स्टिच को इस जिस तरह यहाँ पर बंद किया है उसी तरह बंद कर लीजिए, नहीं तो जिस तरह मैं आगे बताऊंगी आप उस तरह भी इसे बना सकते हैं, ठीक है? अब यहाँ से सारा बंद करेंगे तो जब आप इसको जोड़ेंगे दोनों को तो आपको उसमें नीचे जो है सुई से सिलाई करनी पड़ेगी, ठीक है? तो जो मैं बताऊंगी आपको ये दोनों स्टिच बराबर हो जाएंगे और हम दोनों को एक साथ बंद करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमने सात घर जो है अपने वो बंद कर लिए हैं। उसके बाद यहाँ से हम अपना धागा तोड़ेंगे, इतना धागा हम रखेंगे ताकि हमारी इसमें सिलाई भी हो जाए। अब हमने इसकी दूसरी साइड पे आना है यहाँ पे। तो जिस तरह से देखिए मैंने ये वाली साइड बनाई है उसी तरह से यहाँ से भी मैं अपनी दूसरी साइड बना लूंगी, ठीक है? तो ये देखिए यहाँ पर हमने थोड़ा सा धागा एक्स्ट्रा छोड़ दीजिए ताकि जब हमने सिलाई करनी हो तो यहीं से हमें धागा एक्स्ट्रा ना लगाना पड़े। देखिए इस तरह से, ठीक है? तो मैं इस तरह से अपने सीधा सीधा बनाते हुए जाऊंगी। और देखिए फ्रेंड, उस साइड जो है हमारे स्टिचेस 58 थे और इस साइड हमारे जो स्टिचेस हैं वो 57 है, ठीक है? तो यहाँ पर हम कहीं पर भी एक स्टिच जो है वो बढ़ा लेंगे ताकि हमारे दोनों साइड बराबर बराबर स्टिच आ जाए, ठीक है? दोनों साइड बराबर बराबर फंदे आ जाए। तो कहीं पर बढ़ा लीजिए आप, मैं यहीं पर एक स्टिच जो है देखिए इस तरह से उठाना है नीचे से ऐसे, और एक स्टिच यहाँ पर बढ़ा लिया। तो दोनों साइड हमारे ये फिफ्टी एट, अट्ठावन अट्ठावन स्टिचेस हमारे दोनों साइड हो गए।
तो अब मैं इसे बना लेती हूँ और फिर आपको दिखाती हूँ आगे बन के कैसे आया है।
तो अब देखिए ग्यारह ही सिलाइयाँ मेरी इधर हुई हैं और ग्यारह ही सिलाइयाँ मेरी अब इधर हुई हैं, ठीक है। तो इसको गिन लेते हैं। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस और एक ये ग्यारह, ठीक है। तो ये मैं बनाते हुए गई हूँ। तो टोटल मेरी ये बाईस सिलाइयाँ इधर हो गई हैं।
दूसरी साइड, ये साइड, इस साइड मेरी ये सिलाइयाँ तेईस होंगे, ठीक है। तो जिस जिस तरह से मैंने अब देखिए यहाँ पर बंद किए थे सात घर, उसी तरह से मैं अपने सात स्टिच जो है वो यहाँ पर बंद करूँगी।
अब ये देखिए ये दो का एक, ये एक हो गया, दो, तीन, चार, पाँच, छ और एक ये सात और ये वापस, ये देखिए इस तरह से, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए हमने यहाँ पर भी सात स्टिच जो है वो कम कर दिए और यहाँ पर भी कम कर दिए। अब हम इन दोनों को इस तरह से करेंगे, ठीक है। अब देखिए आपका धागा इस साइड है। अब हमने ये बंद करने यहाँ पर शुरू करने हैं। तो एक स्टिच हम यहाँ से उठाएंगे, ये वाला, और एक इसके साथ वाला, ठीक है। थोड़ा टाइट कर लीजिए इसको भी, और जो ये वाला है इसको भी इस तरह से। ये देखिए ये दो का एक, फिर इससे अगला, और ये इसके ऊपर से इस तरह से, ठीक है।
तो अब देखिए फ्रेंड, ये जो मैंने तीसरी सिलाई लगाई है ये मेरी ग्यारह नंबर की सिलाई है और मैं इसे थोड़ा लूज़ घटा रही हूँ ग्यारह नंबर से, ठीक है। और अगर आपका हाथ टाइट है तो आप इसे दस नंबर से घटाइए, क्योंकि हमारा जो नीचे ये जो मैं घटा रही हूँ ये टाइट नहीं आना चाहिए, नहीं तो हमारा जो नीचे का बेस है ये टाइट हो जाएगा, ठीक है। तो इसे अच्छी तरह से घटाइएगा। तो अब ध्यान से देखिए, मैं इस तरह से इसे बंद करते हुए जाऊँगी, ठीक है, इस तरह से।
तो देखिए हम ये लास्ट में आके से यहाँ पर बंद कर देंगे इस तरह से। और इसके अंदर से ये धागा डाला। तो देखिए मैंने धागा थोड़ा सा ही काटा है क्योंकि मेरा जो यहाँ पर है ये काफ़ी धागा बचा हुआ है, तो इससे मैं यहाँ पर सिलाई कर लूँगी, ठीक है। तो ये देखिए इस तरह से ये बंद हो गया। ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स, तो अब हम इसे सिलना शुरू करेंगे। तो देखिए पहले मैं इसको यहाँ से यहाँ तक सिलूंगी और उसके बाद मैं इसका अंगूठा और पंजा सिलूंगी। तो, तो देखिए इस तरह से सिलेंगे हम। तो यहाँ देखिए एक नॉट लगा देंगे इस तरह से और फिर इसे सिलते हुए जाएंगे। इस तरह से देखिए एक इधर से उठाया और एक दूसरी साइड से इस तरह से।
तो इस तरह से सिलते हुए जाऊंगी और मैं बैक साइड से इसे पूरा सिल लूँगी।
देखिए ये साइड इसकी सिल चुकी है। अब सिलना है हमने यहाँ से इस तरह से, ठीक है। एक साइड अंगूठा सिलना है और एक साइड इसकी पंजा सिलना है। तो जो हमारे पास ये देखिए धागा बचा हुआ है इसी से ही हम अंगूठा सिलेंगे। तो देखिए इसको इस तरह से खोलना है, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए इस तरह से एक ये उठाया और एक इसके साथ वाला ये वाला, ठीक है, इस तरह से। अब देखिए यहाँ पर ये कॉर्नर है और इसके साथ वाला ये, यहाँ पर एक नॉट लगा दीजिए इस तरह से, ठीक है। अब ये दोनों एक नॉट यहाँ लास्ट में। अब देखिए हमारा जो धागा बचा है ये वाला, इसको ठीक है, ये भी देखिए साथ में जो है एडजस्ट हो गया है और इसको यहाँ से ऐसे। अब जिस तरह से देखिए हमने ये सिला है उसी तरह से हम अब अब जो है इसको इसको सिलेंगे, ठीक है। तो देखिए दूसरी साइड भी हमारी सिल गई है। अब इसे सीधा कर लेते हैं।
तो देखिए बहुत ही सुंदर बन के तैयार हुई है। जब आप इसे पैर में पहनेंगे तो आपके पैर में बिल्कुल एडजस्ट हो जाएगी, ठीक है, और बहुत ही सुंदर है। तो अब देखिए दोनों पैरी के लुक बहुत ही सुंदर बनकर आई है। तो अगर आप ऐसी वीडियो मेरी और देखना चाहते हैं, मैंने बहुत सारी वीडियो socks के लिए डाली हुई है, तो मैं यहाँ पर एंड स्क्रीन लगा दूँगी, आप उस पर क्लिक करके मेरी और भी वीडियो देख सकते हैं। तो आज का वीडियो आपको अच्छी लगी है, मेरे बताने का तरीका अच्छा लगा है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। जो आज मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।